हलो माई यूट्व फैमिली वेल्कम बैक तो माई यूट्व लॉग तो आज मैं आपको लेकर आई हूँ मुंबई में दादर रेल्वे स्टेशन से बहुत ही नस्दिक एक एकदम गोवा स्टाइल में फूड सोफ करने वाले वेंचर पे जिनका नाम है रेवास कीचन ये रस् कानी शंकर रोड पे वहां आप किसी से भी पूछ लेना अशक वाडी मार कहां है वहां पोछते ही आपको एक कॉलेज दीखेगा जिसका नाम पेस आयाईटी कॉलेज है उसके एकजटली सामने ही इनका वेंचर है आप देख सकते हो कि ये उनका वेंचर है जो की एकदम अथेंटिक टेस्ट में हाईजिन भी इंका टेन और टेन है आप वीडियो में देख सकते हो यह वह पेस कॉलेज है दादर का उसके एकजटली सामने ही इनका वेंचर है गूगल मेप पे इनका लोकेशन एवेलेबल है तो आप गूगल Zwir अब यहाँ जरूर विजिट करना और कैसा लगा है मुझे बताना यह रहा इनका fantastic menu card जो की एकदम attractive way में इन्होंने बनाया है आप देख सकते हो price list के साथ में इनका menu card available है और varieties of food option ये serve करते है मुझे इनका सबसे best part लगा कुलचा वाला section जो की बहुत ही मस्ते ये रहा इनका address ये facebook, youtube और instagram पे available है आप इने वहाँ follow कर सकते हो ये रेवास kitchen के owner है जो अपनी ममा के साथ में ये venture को चलाते है और authentic taste में टिकाज, कबाब और ये सब ये serve करते है इनके पास में पहाड़ी टिकाज, तंदूरी चिकन ये सब available है वो भी एक dumb tasty और एक dumb finger-licking delicious quality में और इनका सबसे best part है कुलचा जो कि मुझे personally बहुत अच्छा लगा था, मैंने ये for the first time खाया था और चिकन के साथ में इसको तो खाने में जो मज़ा है वो आप लोग यहाँ विजिट करके जरूर खाना बहुत ही tasty लगता है, ये कुलचा cheese में भी available है और normal कुलचा भी ये serve करते है इनका outer look भी बहुत अच्छा है जो कि एक dumb simple way में इन्होंने बनाया है पर यहाँ बेट के खाने में मज़ा बहुत आता है यहाँ की रश को देखते हुए आपको समझी गया होगा कि मुंबई वालों का ये कितना favorite spot है और personally मुझे भी बहुत अच्छा लगा है मैंने यहाँ order किया था मालवानी chicken जो उन्होंने मुझे लेक टेस्ट के साथ में serve किया जो कि बहुत ही tasty था उसके साथ में कुलचा, सोलकडी अगेन इनकी सोलकडी की टेस्ट भी बहुत जादा अच्छी है और उसके बाद में मैंने ममा के लिए खीमा order किया था जो कि chicken का था और वो भी टेस्ट में बहुत ही अच्छा था first bite खाते ही आप लोग देख सकते हो मेरी ममा का reaction एकदम मस था क्योंकि उसको भी वो टेस्ट बहुत अच्छी लगी थी यहाँ पे बैटके चिल करके एकदम गोवाली feeling आती है अगर आप लोग गोव विजिट किये होगे तो वहाँ पे भी खाने का जो food stall पे मज़ा आता है वो same feeling यहाँ पे है आई होप आपको मेरा व्लोग अच्छा लगा होगा शेर करना लाइक करना और कमेंट करना नहीं भूलना